नवरात्रि के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा। प्रणाम, नमस्कार। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि नवरात्रि के तीसरे दिन कौन सी देवी की पूजा होती है और उनकी कथा क्या है, पूजा विधि क्या है। नवरात्रि के तीसरे दिन मां दुर्गा के चंद्रघंटा स्वरूप की पूजा की जाती है। असुरों के संहार के लिए माता ने यह रूप धारण किया था। कैसे करनी चाहिए मां चंद्रघंटा की पूजा और उनसे जुड़ी पौराणिक कथा क्या है, इसके बारे में हम आपको यहाँ बताएंगे। मां चंद्रघंटा का स्वरूप सौम्य और शांति से भरा है और देवी को कल्याणकारी माना गया है। देवी की सवारी शेर है। माता चंद्रघंटा की दस भुजाएं हैं और उन्होंने हर एक भुजा में धनुष, त्रिशूल, तलवार और गदा जैसे शस्त्रों को धारण किया है। इनका रंग स्वर्ण के समान चमकीला है। मां चंद्रघंटा का यह रूप मोहक और अलौकिक है और माता की कृपा से कई बार भक्त को दिव्य सुगंधियों या दिव्य ध्वनियों का भी अनुभव होता है। मां चंद्रघंटा की पूजा का महत्व। ऐसी मान्यता है कि मां चंद्रघंटा की पूजा करने वाले साधक की हर मनोकामना पूरी होती है। शत्रुओं का डर सता रहा हो या फिर कुंडली में ग्रह दोष की समस्या हो, मां चंद्रघंटा की पूजा से ये सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। हर तरह से डर को दूर कर व्यक्ति में आत्मविश्वास का संचार करती हैं मां चंद्रघंटा। मां चंद्रघंटा की पूजा करने वाले व्यक्ति के चेहरे पर एक अलग ही तेज होता है और देवी मां के आशीर्वाद से सुंदर काया भी मिलती है। मां चंद्रघंटा की पूजा विधि। नवरात्रि के तीसरे दिन देवी चंद्रघंटा के समक्ष व्रत और पूजा का संकल्प लें। इसके बाद देवी को गंगा जल से स्नान कराकर वस्त्र अर्पित करें। फिर देवी का श्रृंगार करें। सिंदूर, अक्षत, गंध, धूप, दीप, पुष्प, फल, प्रसाद आदि से देवी की पूजा करें। दुर्गा चालीसा का पाठ करें। आरती के बाद ओम देवी चंद्रघंटाय नमः इस मंत्र का जाप करें। फिर माता के सामने अपनी समस्याएं और कष्ट को रखें। इस दिन मां चंद्रघंटा को दूध या दूध से बनी किसी भी मिठाई का भोग लगाएं। मां चंद्रघंटा की कथा। असुरों के स्वामी महिषासुर ने देवताओं पर विजय प्राप्त कर इंद्र का सिंहासन हासिल कर लिया था और स्वर्गलोक पर राज करने लगा। इसे देखकर सभी देवतागण परेशान हो गए और इस समस्या से निकलने का उपाय जानने के लिए ब्रह्मा, विष्णु और महेश यानी शिव जी के पास गए। यह सुनकर त्रिदेव क्रोधित हो गए और तीनों के मुख से ऊर्जा उत्पन्न हुई। देवगणों के शरीर से निकली ऊर्जा भी उस ऊर्जा से जाकर मिल गई। यह दशों दिशाओं में व्याप्त होने लगी। तभी वहां एक देवी का अवतरण हुआ। भगवान शंकर ने देवी को त्रिशूल और भगवान विष्णु ने चक्र प्रदान किया। इसी प्रकार अन्य देवी देवताओं ने भी माता के हाथों में अस्त्र शस्त्र दिए। इंद्र ने माता को एक घंटा दिया और सूर्य देव ने अपना तेज और तलवार। देवी अब महिषासुर से युद्ध के लिए पूरी तरह से तैयार थीं।
देवी ने एक ही झटके में दानवों का संहार कर दिया। इस युद्ध में महिषासुर के साथ ही अन्य राक्षसों का संहार भी मां ने किया। इस तरह मां चंद्रघंटा ने सभी देवताओं को असुरों से मुक्त कराया। अगर आप हम, हमारे पंडित जी से कोई सलाह चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं या आप हमें इंस्टाग्राम पर भी अपनी समस्या के बारे में बता सकते हैं, जिससे कि आपको आपकी परेशानी का उपाय हम बता सकें। इंस्टाग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। अगर आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी पसंद आए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और भी नए वीडियो अपडेट पाने के लिए बेल बटन पर क्लिक करें, जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस जानकारी को अन्य लोगों के साथ भी शेयर करें, जिससे उन्हें भी सहायता प्राप्त हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।